ओके, तो हमने जो फर्स्ट टू फाइव रूल्स पढ़े थे, यानी कि एक से लेकर पाँच तक जो रूल पढ़े थे, तो मैं जस्ट आपको एक आइडिया दे रहा हूँ कि वो रूल्स किसके रिगार्डिंग थे। जो फर्स्ट रूल था that was regarding the hours of business quoting foreign exchange rates. Second was regarding the export transactions की एक्सपोर्ट ट्रांजैक्शंस में किस तरह से आपको कैंसिलेशन करनी है, नेगोशिएशन करनी है, क्रिस्टलाइजेशन करनी है, एनटीपी क्या रहेगा। डिफरेंट ट्रांजैक्शंस के लिए हमने एनटीपी पढ़ा था कि फॉरेन करेंसी के केस में एनटीपी क्या रहता है, इंडियन करेंसी के केस में अगर आपके पास एलसी का केस है तो आपके पास एनटीपी कितना है। सो अदरवाइज ये सभी चीज़ें पढ़ी थी। फर्दर इंपोर्ट ट्रांजैक्शन के केस में हमने पढ़ा था कि रिगार्डिंग कौन सा रेट एप्लीकेबल रहता है, क्रिस्टलाइजेशन किस हिसाब से की जानी है। पहले दस दिन का समय रहता था, लेकिन अब यहाँ पर क्या है, जो भी foreign currency import bills draw किए गए जिनको पे नहीं किया गया है उन सभी को ड्रॉ करना पड़ेगा, उन सभी को क्या करना पड़ेगा, क्रिस्टलाइज करना पड़ेगा, बैंक अपनी पॉलिसी के हिसाब से करेगा, ठीक है। फर्दर क्लीन इंस्ट्रूमेंट्स के बारे में पढ़ा था, जहां पर हमने रिमिटेंसेस की बात की थी कि आपने दो दिन के बीच बीच में बताना होता है यहाँ पर बेनिफिशियरी को, ठीक है। Then it was fifth rule that was regarding the foreign exchange contract. तो फॉरेन एक्सचेंज कॉन्ट्रैक्ट से रिलेटेड जो चीजें थी हमने उनको गो थ्रू किया था इस रूल के अंदर, ठीक है। सो नेक्स्ट जो रूल है that is regarding the early delivery, extension and cancellation of the foreign exchange contract. अब ये भी तो चीज पॉसिबल है ना कि जो आप कॉन्ट्रैक्ट में पढ़े, लाइकवाइज एक पार्टी यहाँ पर बैंक है एंड दूसरी पार्टी जो है कोई और पर्सन है, ठीक है। तो इसके केस में यहाँ पर बैंक यहाँ पर जो कॉन्ट्रैक्ट था उसकी अर्ली डिलीवरी कर देता है, ठीक है। मान लीजिए कॉन्ट्रैक्ट हुआ था ट्वेंटी एट्थ का एंड आपने जो डिलीवरी थी बैंक ने वो पहले ही कर दी, ट्वेंटी को ही कर दी, ठीक है। तो उसके केस में जो भी नुकसान हुआ उसकी भरपाई करनी पड़ेगी। इसी तरह से अगर दूसरे पर्सन ने अर्ली डिलीवरी कर दी कॉन्ट्रैक्ट की, यानी कि पहले ही उसने क्या कर दिया, आ, उसको रियलाइज कर दिया कॉन्ट्रैक्ट को, तो उसके केस में क्या करेगा आ, करेगा बैंक जो इसको यहाँ पर नुकसान हुआ यानी कि जो भी डिफरेंसेस होंगे उनकी क्या करेगा, यहाँ पर क्या की जाएगी, भरपाई की जाएगी, okay. And then it is regarding the extension. Foreign exchange contracts where extension is sought by the customers, यानी कि जहां पर कस्टमर कहता है कि मैंने जो कॉन्ट्रैक्ट है उसे एक्सटेंड करना है। पहले जो मेरा कॉन्ट्रैक्ट था वो ट्वेंटी एट्थ तक का था, ट्वेंटी एट्थ ऑफ कह लीजिए अक्टूबर तक का था, एंड उस ट्वेंटी एट्थ अक्टूबर को आके कस्टमर कहता है कि मुझे एक्सटेंड करना है, तो मैं एक्सटेंड किस तरह से करूंगा, इस वाले कॉन्ट्रैक्ट को कैंसिल कर दूंगा, जो प्रिवेलेंट रेट होगा मार्केट में उस रेट पर नया कॉन्ट्रैक्ट उसको ले दूंगा, that would be the extension, ठीक है। Then it is regarding the cancellation. Contracts can be cancelled on or before maturity against recovery of differences. अगर कन्वर्ट किया जाता है, अगर कैंसिल ही कर दिया जाता है, एक तो केस हो गया अर्ली डिलीवरी का, दूसरा केस हो गया कैंसिलेशन का, तो बेसिकली दोनों के केस में जो भी डिफरेंसेस है वो तो पे करने ही पड़ेंगे ना। लाइकवाइज इस केस में कैंसिलेशन के केस में क्या हुआ, यहाँ पर कस्टमर ने आपको यहाँ पर बेसिकली क्या किया है, गाइड किया है, इसने अपने यहाँ पर मैंडेट दे दिया या फिर इसने इंस्ट्रक्शंस दिए हैं जिसके बेस पर बैंक जो है पहले इसको कॉन्ट्रैक्ट को क्या कर रहा है, कैंसिल कर रहा है। या फिर ये भी हो सकता है कि आपके कस्टमर की तरफ से कोई इंस्ट्रक्शन आपको मिली नहीं है, कस्टमर आपके पास आए नहीं ड्यू डेट के ऊपर, यानी कि आपका जो कॉन्ट्रैक्ट की ड्यू डेट थी वो भी निकल गई है, तो उसके केस में आप क्या करेंगे, उसके केस में तीन दिन के अंदर अंदर आपको क्या करना होता है, तीन वर्किंग डे के अंदर अंदर आपको यहाँ पर कॉन्ट्रैक्ट को कैंसिल करना होता है। You have to bank within three day working days will cancel. ठीक है, तो तीन वर्किंग डेज के बीच में कैंसिल करना होता है। इस डेट को नोट कर लीजिए, पहले सेवन डेज था, टेन डेज था, लेकिन अब ये कितना है, थ्री डेज है। ठीक है, तो इसको, इसको नोट कर लीजिए। Then seventh rule it is regarding business through intermediaries, यानी कि अगर कोई इंटरमीडियरी इन बिटवीन आती है जिसके साथ बैंक डील कर रहा है तो वो सभी क्या होना चाहिए, एक्रेडिटेड एक्सचेंज ब्रोकर्स होने चाहिए। ऐसा नहीं कि किसी के साथ भी, क्योंकि ये क्या है, ओवर द काउंटर डील्स रहती हैं। मैंने आपको बताया था ये जो भी डील्स होती हैं ये ओटीसी बेस्ड होती हैं। जो फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट होते हैं ये क्या है, ओटीसी है, यानी कि ओवर द काउंटर कॉन्ट्रैक्ट्स हैं। तो उसके केस में आपको ध्यान रखना पड़ेगा सामने वाले के क्रेडिट वर्दीनेस के रिगार्डिंग। तो जितने भी एक्रेडिटेड जो यहाँ पर एक्सचेंज ब्रोकर्स है सिर्फ उनके थ्रू ही आप बिजनेस को अंडरटेक करेंगे। जो रूल नंबर एट है that is regarding the inter bank settlement, that is regarding inter bank settlement. तो ये भी चीज हो सकती है कि जब आप इंटर बैंक कोई ट्रांजैक्शन कर रहे हैं तो उसके केस में यहां पर आपने ट्रांजैक्शन को डिलीवर करने में क्या कर दिया, टाइम लगा दिया, ट्रांजैक्शन की डिलीवरी में डिले कर दिया, यानी कि ट्रांजैक्शन का जो डिलीवरी थी होनी थी ट्वेंटी एट्थ को एंड आप डिलीवरी कर रहे हैं तीन तारीख को, ये भी चीज पॉसिबल हो सकती है ना। तो अगर लेट डिलीवरी की जाती है, वैसे तो तीन दिन के अंदर अंदर क्या हो जाएगा, कॉन्ट्रैक्ट को कैंसिल करना बनता है, लेकिन अगर कॉन्ट्रैक्ट मान लीजिए तीन दिन के अंदर अंदर ही बनता है, लेट अस से कि ट्वेंटी एट्थ अक्टूबर का था तो ट्वेंटी एट्थ अक्टूबर के बाद हम कहते हैं कि फर्स्ट ऑफ नवंबर की बात कर रहे थे कि फर्स्ट ऑफ नवंबर तक यहाँ पर पर्सन क्या कह रहा है, कॉन्ट्रैक्ट को कैंसिल कर सकता है, तो फर्स्ट ऑफ नवंबर तक पर्सन वेट करेगा। तो वहां पर जो भी अमाउंट का डिले किया गया है उसके ऊपर जो भी यहाँ पर अमाउंट रहेगा, कितने रेट के साथ, दो परसेंट के साथ, कौन से रेट के ऊपर, बेंचमार्क रेट के ऊपर। जैसे मान लीजिए लाइबोर का इस्तेमाल किया जा रहा है, यूरीबोर का इस्तेमाल किया जा रहा है, तो उसके केस में जो भी लाइबोर चल रहा होगा उससे दो परसेंट ऊपर, यानी कि टू हंड्रेड बीपीएस के ऊपर आपको बेसिकली क्या करना होगा, कंपनसेट करना होगा, पार्टी को यहां पर कंपनसेट करना होगा। ठीक है, So it says in the event of late delivery of any currency including Indian rupee in foreign exchange contract, interest for the number of days of delay shall be payable to the seller bank. तो seller bank को sell, uh, pay by the seller bank, यानी कि seller bank जो है वो यहाँ पर पे करेगा, कितना अमाउंट पे करेगा, जो भी अमाउंट का कॉन्ट्रैक्ट का अमाउंट था उसके ऊपर जो भी बेंचमार्क रेट है प्लस टू परसेंट उस रेट के साथ पे करेगा। ठीक है, then it is regarding acceptance of back valued credit. Acceptance of back value credit, अगर सेलर बैंक जो है वो विलिंग है, लाइकवाइज तीस तारीख को ये ट्रांजैक्शन करना चाहता है, थर्टीएथ ऑफ अक्टूबर की ट्वेंटी एट्थ की ट्रांजैक्शन थी, ट्वेंटी एट्थ अक्टूबर की ट्रांजैक्शन थी, एंड यहाँ पर सेलर बैंक कहता है कि मैं तुम्हें जो थर्टीएथ अक्टूबर का रेट था उसी रेट के ऊपर तुम्हें ट्रांजैक्शन की पेमेंट यहाँ पर कर दूंगा, यानी कि लेट पेमेंट होगी, यहाँ पर डिले हो गया, कॉन्ट्रैक्ट यहाँ पर एक्सपायर हुआ ट्वेंटी एट्थ को, एंड फर्दर तीन दिन के अंदर अंदर आपने इसको क्या करना होता है, कैंसिल करना होता है, एंड आपके पास अभी कॉन्ट्रैक्ट जो है वो स्टैंडिंग है, तो आपको यहाँ पर जो सेलिंग बैंक है वो ये कहता है कि मैं तुम्हें कंपनसेट करना चाहता हूँ वैल्यू डेट के ऊपर, यानी कि ट्वेंटी एट्थ की तारीख के बीच में तुम्हें कंपनसेट करना चाहता हूं। तो यहां पर अगर एक्सेप्ट किया जाता है तो बायर बैंक यहां पर इस तरह के फंड्स को एक्सेप्ट कर सकता है, एक्सेप्ट करेगा, प्रोवाइडेड जो फंड्स डिलीवर किए जा रहे हैं वो दो वर्किंग डेज के बीच बीच में डिलीवर किए जा रहे हैं, वो दो वर्किंग डेज के बीच बीच में डिलीवर किए जा रहे हैं from the due date of the contract. Is it clear? So that is regarding the rule number eight. So that was regarding FEDAI rules, ठीक है। तो फेडाई के जो रूल्स हैं उनके बारे में था, तो these are important, तो इनको आप एक बार जरूर से रिवाइज कर लीजिए, ठीक है। Then it is regarding the ECB, that is external commercial borrowings. External commercial borrowings. अब यहाँ पर केस बेसिकली क्या रहता है कि कंपनीज को क्या चाहिए, पैसा चाहिए। कंपनीज को क्या चाहिए, पैसा चाहिए। अब वो पैसा जो है आप इंडियन बैंक से भी ले सकते हैं और पर्पसेज भी हैं, लाइकवाइज बायर, बायर क्रेडिट है, सेलर्स क्रेडिट है, जैसे जिसे हम ट्रेड क्रेडिट कहते हैं, वो सभी चीज़ें अवेलेबल हैं जिसके थ्रू यहाँ पर क्रेडिट जो है कंपनीज को, ऑर्गेनाइजेशंस को, इंडिविजुअल्स को, ट्रस्ट को ये पैसा जो है वो मिल सकता है, ठीक है। लेकिन इसके अलावा भी इसके अलावा भी क्या है, एक चैनल है जिसके थ्रू पैसा जो है वो बाहर से लेकर आ सकते हैं, एंड इसके लिए कुछ हद तक यहाँ पर जो रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया वो अलाउ भी करता है, तो वो सभी प्रोविजंस यहाँ पर देखेंगे। So that is covered under the ECB, that is external commercial borrowing, ठीक है। So ECB is basically a loan availed by an Indian entity from a non resident lender. तो लेंडर कहाँ पर है, बाहर का है, वहां से पैसा जो है इंडियन एंटिटी के द्वारा लोन के रूप में लिया गया, ठीक है, यानी कि वापस करने की जिम्मेदारी है, ये पैसा बाहर से जो है वो लिया गया। Most of these loans are provided by the foreign commercial bank. तो ज्यादातर क्या होता है, जो भी वहां की फॉरेन कमर्शियल बैंक है वहां की वो, या फिर जो इंस्टीट्यूशंस हैं वो यहां पर इस तरह का लोन जो है वो प्रोवाइड करते हैं। It is a loan availed of from non resident lenders with in with a minimum average maturity of three years. कम से कम तीन साल की एवरेज मैच्योरिटी रहती है इस तरह के लोन्स की in general. Okay, ECBs would include medium and long term loans. तो यहाँ पर मीडियम टर्म के यानी कि तीन से पांच साल तक के लोन भी आपके कवर्ड है, एंड फर्दर उससे ज्यादा टर्म के यानी कि लॉन्ग टर्म के जो लोन है वो भी यहाँ पर परमिट किए गए हैं रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया के द्वारा, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के द्वारा, ठीक है। तो ये यहाँ पर परमिट किया गया। ECBs have been permitted by the government of India as a source of finance for fresh investments. यानी कि आपको फ्रेश इन्वेस्टमेंट चाहिए, ठीक है, आपको क्या चाहिए, फ्रेश इन्वेस्टमेंट चाहिए। अब यहां पर आपके पास बाहर से पैसा आ रहा है एज अ लोन, यानी कि आपने लोन तो वापस करना ही करना है, ठीक है, तो लेकिन आपको पैसा कहां से मिल रहा है, बाहर से लोन मिल रहा है, आपको यहां से पैसा नहीं मिल रहा। अब इसकी जो डिनोमिनेशन है यानी कि जो करेंसी रहेगी वो आप फॉरेन करेंसी में भी ले सकते हैं, किसी कन्वर्टेबल करेंसी में भी ले सकते हैं, या फिर इंडियन रुपी डिनोमिनेटेड ईसीबी भी हो सकता है, यानी कि होगा तो वो फॉरेन करेंसी में। ये वाली कंट्री में मान लीजिए यूएसए से आपने लोन लिया, किसी आपने बैंक से यहाँ पर लोन लिया, ईसीबी लिया, तो उसके केस में आपसे तो आपके पास तो यहाँ पर फॉरेन करेंसी आएगी, फॉरेन करेंसी को आप कन्वर्ट करके यहाँ पर जो है इस्तेमाल कर सकते हैं। तो उसके बारे में क्या क्या क्राइटेरिया रहते हैं सब चीजें यहाँ पर पढ़ेंगे। तो बेसिकली जब हम चैनल्स की बात करते हैं कि ईसीबी के लिए क्या चैनल है, तो दो तरह के चैनल रहते हैं। एक तो आपका रहता है ऑटोमेटिक चैनल, एक आपका रहता है ऑटोमेटिक चैनल एंड दूसरा आपका रहता है रिगार्डिंग द अप्रूवल चैनल, ठीक है। तो दो तरह के चैनल रहते हैं, एक आपके पास रहता है ऑटोमेटिक चैनल। अब ऑटोमेटिक चैनल के केस में क्या है कि आपको रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया से डील नहीं करना, यानी कि आपको जो अप्रूवल लेना है, लाइकवाइज मान लीजिए यहाँ पर कोई एंटिटी है, इंडियन एंटिटी है जो यहाँ पर ईसीबी के अंडर जो पैसा है बाहर से लेना चाहती है, तो उसके केस में सिर्फ और सिर्फ वो अपने ऑथराइज डीलर के पास जाएगा। ऑथराइज डीलर जो है आप ऑटोमेटिक चैनल के थ्रू से लोन जो है वो प्रोवाइड करवा देगा, यानी कि किसी फॉरेन करेंसी से लोन प्रोवाइड करवा देगा, किसी बाहर के ऑर्गेनाइजेशन से लोन प्रोवाइड करवा देगा। एंड अब इसमें ऑथराइज डीलर का क्या रोल है, अब इस चीज को ध्यान से समझिएगा। देखिए अब एंटिटी को, यानी कि सिंगल कोई एंटिटी है, कोई इंडिविजुअल है, अगर तो कोई रेप्यूटेड कंपनी है तो वो अपने बिहाफ पर बाहर वाले बैंक से लोन ले सकती है, ठीक है, यानी कि मल्टीनेशनल कंपनी है तो उसके केस में वो बाहर से लोन ले सकती है। लेकिन क्या अगर हम ये सोच के देखें कोई कोई यहाँ का लोकल ट्रस्ट है जो यहाँ पर तो एस्टैब्लिश नहीं है लेकिन बाहर की कंट्री में उसके बारे में कुछ पता ही नहीं है, तो क्या बाहर की कंट्री का बैंक उसे लोन देगा? नहीं देगा। तो उसके लिए यहाँ पर क्या किया जाता है, लेटर ऑफ कंफर्ट देती है। यहाँ का जो लोकल बैंक है, यानी कि जो यहाँ का ऑथराइज डीलर है, वो बेसिकली इस एंटिटी के बिहाफ पर क्या करेगा, यहाँ पर एक लेटर ऑफ कंफर्ट देगा। किसको लेटर ऑफ कंफर्ट देगा? बाहर के बैंक को। जैसे हमने कौन से क्रेडिट के केस में देखा था, बायर्स क्रेडिट के केस में देखा था, उसी तरह से यहां पर भी दिया जाएगा। लेकिन बस यहां पर डिफरेंस ये रहेगा कि जो पैसा है वो यहां पर ऑथराइज डीलर के नोस्ट्रो अकाउंट में आ जाएगा एंड उसके थ्रू यहां पर एंटिटी को मिल जाएगा। सिर्फ डिफरेंस ये रहता है। जो बायर्स क्रेडिट था उसमें जो पैसा था ऑथराइज डीलर के पास आता था, लेकिन यहां पर वहां पर सेलर को दे दिया जाता था। लेकिन यहां पर क्या है, पैसा एंटिटी के पास ही रहेगा। So this is what this is external commercial borrowing. इसका सेटअप कुछ इस तरह से रहता है, ठीक है। यानी कि जो एंटिटी है वो अप्लाई करती है ऑथराइज डीलर के पास, ऑथराइज डीलर जो है यहां पर उसे लेटर ऑफ कंफर्ट ग्रांट करता है। बिल्कुल सहमति वाली बात है कि यहाँ पर एंटिटी जो है वो कुछ ना कुछ कोलेटरल वगैरह रखेगी, कोई ना कोई सिक्योरिटी रखेगी, जिसके बेस पर ये लेटर ऑफ कंफर्ट जारी की जाएगी। लेटर ऑफ कंफर्ट के बेस पर बाहर का जो बैंक है वो यहाँ पर EXTERNAL COMMERCIAL BORROWING के तौर पर उसको लोन जो है वो प्रोवाइड करेगा, ठीक है। And further buyers credit, suppliers credit, दोनों के केस में, यानी कि जिनको हम ट्रेड क्रेडिट भी कहते हैं, हमने पढ़ा था वहां पर भी कि अगर उनमें भी टेनर जो है आपका तीन साल से ज्यादा बढ़ जाता है तो वो ईसीबी में शामिल हो जाते हैं, ठीक है। So buyers credit, suppliers credit for three years and above, अगर तीन साल या उससे ज्यादा समय हो जाता है तो वो कहां पर शामिल होते हैं, those are covered under the category of the EXTERNAL COMMERCIAL BORROWINGS, ठीक है। तो ये चीज हमने पढ़ी थी। एंड EXTERNAL COMMERCIAL BORROWINGS जो हैं by residents are governed under section six of the FEMA act. तो फेमा 1999 में इनको कवर किया गया है। अगर ईसीबी जो है वो इंडिविजुअल रेजिडेंट के द्वारा, यहाँ पर रेजिडेंट के द्वारा अवेल किया जाता है, इंडिविजुअल नहीं कहेंगे, रेजिडेंट की बात करेंगे, रेजिडेंट के द्वारा अवेल किया जाता है। So ECBs can be, as I told you, दो तरह के रूल रहते हैं। अप्रूवल रूट के थ्रू, अप्रूवल रूट का मतलब क्या है कि आपको अप्रूवल लेना पड़ेगा, यानी कि आपने यहां पर अप्लाई किया अपने ऑथराइज डीलर के पास, ऑथराइज डीलर आपके बिहाफ पर यहां पर रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया से क्या लेगा, अप्रूवल लेगा। अप्रूवल मिलने के बाद यहां पर लेटर ऑफ कंफर्ट जो है वो जारी की जाएगी। लेकिन जहां पर ऑटोमेटिक रूट है वहां पर ऑथराइज डीलर को जाने की जरूरत नहीं है। किसके पास जाने की जरूरत नहीं है, रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया के पास जाने की जरूरत नहीं है। For the automatic route the cases are examined by the authorised dealer category one banks also. Okay, तो I hope ये पॉइंट क्लियर हो गया होगा।
फर्दर ईसीबी के केस में ना कुछ एक चेंजेस आए हैं, तो मैं साथ के साथ आपको वो बताता रहूंगा। तो यहाँ पर जो फ्रेमवर्क है ईसीबी का, उसके तहत हम डिफरेंट पैरामीटर्स के थ्रू इसको समझेंगे। लाइकवाइज जो फॉरेन करेंसी आपको यहाँ पर ईसीबी मिलता है, जो ईसीबी मिलता है आपका फॉरेन करेंसी डिनोमिनेटेड भी हो सकता है as I told you, and Indian currency denominated भी हो सकता है। लाइकवाइज यहाँ पर मान लेते हैं एक्स वाई जी एंटिटी ने बाहर से पैसा लेना है, यानी कि ईसीबी के थ्रू पैसा लेना है, तो ईसीबी के थ्रू जो यहाँ पर बाहर से पैसा आ रहा है वो फॉरेन करेंसी में भी यूटिलाइज करना हो सकता है। ये भी हो सकता है ना कि एक्स वाई जी ने जो पैसा ये यूटिलाइज करना है ये फॉरेन करेंसी में ही यूटिलाइज करना है, इसको जरूरत ही नहीं है कि डोमेस्टिक में इसको कन्वर्ट करे, ठीक है। या फिर हो सकता है कि जो बाहर से पैसा लिया गया है उसको यहाँ पर आईएनआर में कन्वर्ट करना है। So Indian rupee denominated ECB भी हो सकता है या फिर फॉरेन करेंसी डिनोमिनेटेड ईसीबी भी हो सकता है। ओके, सो करेंसी अगर बोरोइंग की देखें तो फॉरेन करेंसी के केस में कोई भी फ्रीली कन्वर्टेबल करेंसी हो सकती है, कोई भी फ्रीली कन्वर्टेबल करेंसी जो है वो यहाँ पर हो सकती है। मैं थोड़ा सा जूम कर दे रहा हूँ इसको ताकि आपको थोड़ी क्लैरिटी और हो जाए। तो फॉर्म्स फॉर ईसीबी, ईसीबी जो है वो किस फॉर्म में हो सकता है, तो इनकी फॉर्म्स देख लीजिए। देखिए ये बैंक लोन की फॉर्म में हो सकता है। लाइकवाइज आप बाहर की कंट्री के बैंक से लोन ले रहे हैं फिक्स्ड रेट के ऊपर या फिर फ्लोटिंग रेट के ऊपर, या फिर ये कोई बॉन्ड हो सकते हैं, डिबेंचर्स हो सकते हैं एफएफसीबी को छोड़कर, यानी कि जो आपके फुली कंपलसरी एफसीसीबीज हैं या उनको छोड़कर जो भी आपके बॉन्ड्स हैं वो भी डिबेंचर्स भी हो सकते हैं। फर्दर ट्रेड क्रेडिट भी हो सकता है, likewise supply credit, buyer credit भी हो सकता है, या फिर एफसीसीबीज भी हो सकते हैं। एफसीसीबी क्या होता है आपके पास, these are basically foreign currency convertible bonds. तो फॉरेन करेंसी कन्वर्टेबल बॉन्ड्स भी हो सकते हैं या फिर फॉरेन करेंसी एक्सचेंजेबल बॉन्ड्स भी हो सकते हैं, फॉरेन करेंसी एक्सचेंजेबल बॉन्ड्स भी हो सकते हैं, ठीक है। तो इन फॉर्म्स के केस में यहाँ पर फॉरेन करेंसी में आप लोन ले सकते हैं। जब हम आईएनआर के केस में बात करते हैं तो यहाँ पर भी सब चीजें वो जो है शामिल है। लाइकवाइज आप बैंक लोन की फॉर्म में ले सकते हैं या फिर बॉन्ड्स की फॉर्म में, डिबेंचर्स की फॉर्म में, या फिर प्रेफरेंस शेयर्स की फॉर्म में ले सकते हैं। ट्रेड क्रेडिट जो है वो भी इसमें शामिल होते हैं, लेकिन ट्रेड क्रेडिट के केस में हम ईसीबी में सिर्फ और सिर्फ उन्हें शामिल करते हैं जहां पर जो समय है वो तीन साल से ज्यादा हो चुका है। साथ ही साथ यहां पर जो plain vanilla rupee denominated bonds है, ठीक है, वो भी यहां पर अलाउड है। Plain vanilla rupee denominated bond का बॉन्ड का मतलब है बिल्कुल साधारण जो रूपी डिनोमिनेटेड बॉन्ड है जो बाहर इशू किए गए हैं, जो बाहर इशू किए गए यानी कि आईएनआर में बाहर के केस में जो बॉन्ड इशू किए जा रहे हैं स्वैप्स के ऊपर, वो इसमें बात करें तो ज्यादा इसकी डिटेल में जाएंगे। सिंपल एक आइडिया रख लीजिए कि डिनोमिनेशन जो रहेगी इन बॉन्ड्स की वो किसकी रहेगी, रूपी की रहेगी, लेकिन ये बिल्कुल सिंपल वर्जन में। प्लेन का मतलब, वनीला का मतलब क्या है कि बिल्कुल सिंपल वर्जन में, ओके। तो उसके केस में जो आपके पास ईसीबी है वो हो सकता है। अब अगर हम एलिजिबल बोरोवर्स की बात करते हैं, यानी कि ईसीबी को कौन-कौन पर्सन ले सकता है, तो देखिए जो फॉरेन करेंसी में आपने लेना तो जितने भी आपके एलिजिबल एंटिटीज हैं जो फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट को रिसीव कर सकते हैं।
सिंपल सा क्राइटेरिया है, वो सभी एलिजिबल एंटिटीज जो यहाँ पर फॉरेन जो आपकी डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट है उसको रिसीव कर सकते हैं वो इसमें कवर्ड है। अब क्योंकि जो एलएलपीज हैं वो एफडीआई को रिसीव नहीं कर सकती तो वो यहाँ पर एलिजिबल नहीं है, तो वो यहाँ पर एलिजिबल नहीं है, इस चीज को ध्यान में रख लीजिए। Further the following entities are also eligible, जिसमें कि आपके पोर्ट ट्रस्ट हो गए या फिर जो स्पेशल इकोनॉमिक जोन में यूनिट आ रहे हैं, फिर सिडबी या फिर जो एग्जिम बैंक ऑफ इंडिया है, ये सभी भी इसमें शामिल है जो ईसीबी के तहत यहाँ पर ईसीबी को रिसीव कर सकते हैं। एंड अगर हम इंडियन डिनोमिनेशन के केस में देखें तो यहाँ पर वो सभी एंटिटीज जो इधर शामिल हैं, साथ के साथ जो कोई भी रजिस्टर्ड एंटिटीज हैं जो माइक्रो फाइनेंस एक्टिविटीज में लगी हुई हैं, लाइकवाइज एनबीएफसी है उसने ऑन लेंडिंग करनी है आगे तो वो यहाँ पर वो भी लोन ले सकती है, ठीक है, that is covered over here. तो ये एलिजिबिलिटी के केस में आता है। Then it is regarding the recognised lenders. तो लेंडर्स कौन कौन से हो सकते हैं यहाँ पर, यानी कि किन पर्सन से हम लोन ले सकते हैं, बाहर के कौन से बोरोवर्स होंगे जिनसे हम लोन ले सकते हैं, लेंडर्स होंगे जिनसे हम लोन ले सकते हैं। तो lender should be resident of Financial Action Task Force और आयोस्को जो कंप्लाइंट कंट्री है वो होनी चाहिए। आयोस्को का मतलब क्या है बेसिकली, जहां की जो सिक्योरिटी मार्केट है that is regulated, that is signatured with the organisation of the Securities Commission. International level पर ना एक ऑर्गेनाइजेशन है जो सिक्योरिटीज कमीशन, यानी कि उसके दायरे में जैसे मान लीजिए सेबी है जहां पर इंडिया में, ठीक है, तो अगर तो सेबी ने यहाँ पर रजिस्ट्रेशन कर रखा है, अपने आपको कंप्लायंट बना रखा है with the IOSCO, with the IOSCO, ठीक है, तो उसके केस में हम कहेंगे कि जो इसकी गाइडलाइंस है वो ये फॉलो कर रही है, तो यहाँ पर उस कंट्री के साथ या फिर एफएटीएफ, जैसे हम के जो हमने एएमएल के केस में पढ़ा था, एंटी मनी लॉन्ड्रिंग के केस में पढ़ते हैं हम, that is financial आपका एक्शन टास्क फोर्स है, ठीक है, तो वर्ल्ड वाइड लेवल पर ये भी एफएटीएफ भी क्या है, एक ऑर्गेनाइजेशन है, तो यहाँ पर ये क्या करती है, रूलिंग करती है, ठीक है, तो इसके साथ आपकी रिस्क जो है ना वो कम हो जाते हैं, कंट्री रिस्क वगैरह और चीजें जो है वो कम हो जाती हैं, ठीक है, तो इसलिए कहा गया है कि जो यहाँ पर लेंडर आपका एक तो रेजिडेंट है एफएटीएफ या फिर आयोस्को कंप्लायंट कंट्री का, उसके केस में हम क्या कर सकते हैं, ईसीबी उनसे ले सकते हैं, ओके। उसके बाद बात आती है however multilateral and regional financial institutions where India is a member. तो ऐसी कोई फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन जहां पर इंडिया मेंबर है उनसे भी यहां पर जो लेंडिंग है वो ली जा सकती है, यानी कि जो लोन है उनसे भी लिया जा सकता है। लाइकवाइज मान लीजिए कोई वर्ल्ड लेवल इंस्टीट्यूट है, कोई वर्ल्ड लेवल रिनाउंड इंस्टीट्यूट है जहां पर इंडिया जो है वो भी मेंबर है, तो वहां से भी ईसीबी जो है वो ली जा सकती है, इस बारे में कहा गया है। Second point it says individuals as lenders can only be permitted if they are foreign equity holders. अगर वो फॉरेन इक्विटी होल्डर्स हैं तो सिर्फ और सिर्फ उसी केस में, उसी केस में इंडिविजुअल पर्सन जो है वो लेंडर हो सकते हैं, या फिर उनके पास सब्सक्रिप्शन है बॉन्ड्स की, डिबेंचर्स की, जो कि लिस्टेड है अब्रॉड, सिर्फ और सिर्फ उस केस में वो क्या हो सकते हैं, उसके केस में वो एज एन इंडिविजुअल वो आपको ईसीबी दे सकते हैं।
Next it says foreign branches subsidiaries of Indian banks are permitted as recognized lender only in foreign currency ECB। यानी कि यहीं के कोई बैंक की ब्रांच, डोमेस्टिक बैंक की ब्रांच बाहर भी है, उनकी कोई सब्सिडरी है बाहर, तो उनको भी परमिट किया गया है एज रिकॉग्नाइज्ड लेंडर, उनको भी रिकॉग्नाइज्ड लेंडर माना गया है। लेकिन वो जो यहाँ पर लेंडिंग करेंगे ना, वो सिर्फ और सिर्फ डिनोमिनेटेड होगी फॉरेन करेंसी में, वो सिर्फ और सिर्फ डिनोमिनेटेड होगी फॉरेन करेंसी में, except the cases of FCCBs and FCEBs, ठीक है। इनको छोड़ते हुए जो आपके पास फॉरेन ब्रांचेज हैं इंडियन बैंक्स की या फिर सब्सिडरीज हैं यहाँ के बैंक की, वो यहाँ पर आपको फॉरेन करेंसी में EXTERNAL COMMERCIAL BORROWING के अंडर जो लेंडिंग है वो कर सकते हैं। अब बात आती है MAMP की, that is regarding the minimum average maturity period. Minimum average maturity period, तो MAMP के केस में हमने ये पढ़ा था कि ECB के लिए जो MAMP exist करता है that is what, that is of the 3 years, that is of the 3 years. लेकिन डिफरेंट फर्दर क्या है, कैटेगरीज है हमारे पास, डिफरेंट कैटेगरीज हैं। लाइकवाइज मान लीजिए किसी मैन्युफैक्चरिंग कंपनी ने 50 मिलियन यूएसडी तक का या फिर उसके इक्विवेलेंट जो फाइनेंशियल ईयर में एक अपने को ECB लिया है, तो उसके लिए जो टेनर है ना, उसके लिए जो बेसिकली MAMP है दैट इज 1 ईयर, उसके लिए MAMP क्या है, एक साल का है। इसी तरह से मान लीजिए ECB अगर रेज किया गया है किसी फॉरेन इक्विटी होल्डर से वर्किंग कैपिटल के पर्पस है, या वर्किंग कैपिटल का मतलब क्या है, हमारे जो जनरल नीड्स है ना, जनरल पर्पसेस के लिए, कॉर्पोरेट जो पर्पसेस के लिए नीड्स हैं, उनके लिए यहाँ पर लोन लिया गया है। और for repayment of rupee loans, या फिर रुपी लोन जो हमने यहाँ पर डोमेस्टिक वे में उठा रखे हैं उनकी रीपेमेंट के लिए लोन लिया गया, उनका जो टेनर होता है हो सकता है वो 5 साल तक का हो सकता है, ठीक है। सो मेन आपने क्राइटेरिया जो यहाँ पर याद रखना है फर्स्ट ऑफ ऑल रिगार्डिंग की जो मैन्युफैक्चरिंग कंपनी है जिसने यहाँ पर बाहर से पैसा उठाया है 50 मिलियन यूएसडी तक का एक फाइनेंशियल ईयर में, उसका टेनर MAMP कितना है, उसका एक साल तक है। इसी तरह से ECB जो यहाँ पर फॉरेन इक्विटी होल्डर के थ्रू उठाई गई है, जिसे हमने फॉरेन इक्विटी होल्डर से उठाया है, लाइकवाइज इंडिविजुअल से आपने पैसा उठाया अपने लोन को उतारने के लिए या फिर वर्किंग कैपिटल पर्पसेज के लिए या फिर कॉर्पोरेट पर्पसेज के लिए, उसके लिए जो टेनर है वो कितना है, 5 साल का है। इसी तरह से ECB raised for working capital purposes और जनरल कॉर्पोरेट पर्पसेज, या फिर या फिर NBFC non bank financial company जो है उसने फर्दर आगे लेंडिंग करनी है वर्किंग कैपिटल पर्पसेज के लिए, ठीक है। लाइकवाइज एनबीएफसी जो है उसने यहाँ पर बाहर से, यहाँ से ECB लिया, बाहर से ECB लिया, ठीक है। एंड इसका मेन पर्पस क्या है, फर्दर EC, NBFC ने भी क्या करनी है, ऑन लेंडिंग करनी है। इसने भी आगे पैसा जो है वो उधार पर देना है, किस पर्पस के लिए, वर्किंग कैपिटल के लिए, कॉर्पोरेट पर्पसेज के लिए, कॉर्पोरेट पर्पसेज के लिए, या फिर ठीक है, तो यहाँ पर इसको भी क्या है अलाउ किया गया, तो इनके लिए टेनर कितना रहेगा, इनका टेनर जो रहेगा 10 साल का रहेगा। तो सिंपल सी चीज समझ लीजिए, जहां पर, जहां पर तो फॉरेन इक्विटी होल्डर से पैसा उठाया वहां पर मैक्सिमम टेनर कितना रख दिया उन्होंने, वहां पर मिनिमम एवरेज मैच्योरिटी पीरियड कितना रख दिया, मैक्सिमम नहीं कहेंगे, मिनिमम एवरेज मैच्योरिटी पीरियड कितना रख दिया, 5 साल का रख दिया। एंड जहां पर आपके पास जो टेनर है, जहां पर आप सिंपली और किसी पर्सन से यहां पर लेंडिंग कर, बोरोइंग कर रहे हैं, इक्विटी होल्डर को छोड़ते हुए वहां पर जो मिनिमम एवरेज मैच्योरिटी पीरियड है आपका वो कितना है, 10 साल का है, ठीक है। अब उसके बाद बात आती है regarding the ECB raised for repayment of rupee loan availed domestically for capital expenditure. यानी कि अब आपने क्या किया है, रुपी लोन लिया हुआ है डोमेस्टिक वे में। आपने जो हमने यहाँ पर, अ, 5 साल वाला 10 साल वाला क्राइटेरिया था वो आपको क्लियर हो गया कि 10 वाले केस, 10 साल वाले केस में आपने ऑन लेंडिंग पर्पसेस के लिए एनबीएफसी ने यहाँ पर उठाया था, ठीक है। लेकिन जो यहाँ पर फर्दर एक क्राइटेरिया है दैट इज रिगार्डिंग द आपने कैपिटल एक्सपेंडिचर किया है। हो सकता है कि आपने कोई मशीनरी परचेज की हो यहाँ पर लोकली, उसके लोन को रीपे करने के लिए आपने क्या किया है, यहाँ पर ईसीबी उठाया है। उसके केस में जो टेनर रहेगा that would be, that would be 7 years, that would be 7 years, ठीक है। इसी तरह से अगर ईसीबी रेज किया गया है repayment of rupee loans availed domestically for the purposes other than the capital expenditure, ठीक है, तो उसके केस में भी क्या है, आपके पास यहाँ पर जो लिमिट है वो बनाई गई है for 10 years, that is for the 10 years in that case. तो मैक्सिमम जो टेनर जो रहता है इसका वो रह सकता है 15 साल तक का, 15 साल तक का टेनर रहता है, जिसके लिए यहाँ पर reserve bank of India allow करता है। एंड मिनिमम आपने जो चीज याद रखनी है first of all that is regarding, एक तो एम ए एम पी को याद रख लीजिए कि एम ए एम पी जो ई सी बी के केस में रहता है वो 3 साल का रहता है। दूसरी चीज जो आपने यहाँ पर याद रखनी है that is regarding this point, इस पॉइंट को याद रख लीजिए, ECB raised by the manufacturing companies up to, uh, USD 50 million और its equivalent per financial year is 1 year. Okay, then it is regarding all in cost ceiling per annum. All in cost ceiling per annum यानी कि जो भी बेंचमार्क रेट है, जो भी आपके पास बेंचमार्क रेट है उसमें 450 आपके बेसिस पॉइंट्स ऐड हो सकते हैं, जो यहाँ पर मैक्सिमम इंटरेस्ट चार्ज किया जा सकता है। तो इसमें आपके पास जो भी इंटरेस्ट वगैरह है, जो भी आपके चार्जेस हैं, वो सब चीजें इसी रेट के बीच में शामिल हो जाती हैं। इसके अलावा इसके सरप्लस क्या चीजें हो सकती हैं, that could be other cost. अब अदर कॉस्ट में क्या क्या चीजें शामिल हो रही हैं, अगर आप प्रीपे कर देते हैं, ईसीबी को आपने उठाया लेकिन प्रीपे कर दिया, या फिर पीनल इंटरेस्ट लगाया गया, लाइकवाइज आपने मे भी हो सकता है डिफॉल्ट किया हो, या फिर जो भी यहाँ पर आपने कोवेनेंट की थी, जो भी एग्रीमेंट किया था उसको फुलफिल ना किया हो, तो उसके केस में 2% यानी कि 200 बीपीएस ज्यादा लगाया जा सकता है above the contracted rate of interest. मान लीजिए अगर लाइबोर के बेस कर, लाइबोर को मान लीजिए हम यहाँ पर बेंचमार्क मान रहे हैं, लाइबोर मान लीजिए चल रहा है अगर 600 बीपीएस है, लाइबोर मान लीजिए 600 बीपीएस है, तो मैक्सिमम जो यहाँ पर रेट चार्ज हो सकता है all in cost ceiling per annum के बेस पर, दैट कुड बी मैक्सिमम 450 है, इसमें ऐड कर सकते हैं, यानी कि 1050 मैक्सिमम रह सकता है। एंड फर्दर इसमें अगर और कॉस्ट डाल दी जाती है, अगर आप डिफॉल्ट करते हैं उसके केस में मान लीजिए 200 बीपीएस और ऐड कर दिए, अगर आपको यहाँ पर पेनल्टी लगती है, so that could be the 1050, यानी कि ये जो आपके पास कॉस्ट है ये क्या आपके पास, this is all in cost ceiling, all in cost ceiling per annum. And ये जो फुल फ्लेज आपके पास पूरी कॉस्ट आई है one two zero, uh, one two five zero, that is other cost, that is other cost, ठीक है।
Next is regarding the end uses negative list. तो कौन सी चीज़ों को यहाँ पर मना किया गया है, कौन सी चीज़ों के लिए ECB प्रोसीड्स को आप यूटिलाइज नहीं कर सकते, कौन सी चीज़ों के लिए ECB प्रोसीड्स को आप यूटिलाइज नहीं कर सकते। लाइकवाइज रियल एस्टेट एक्टिविटीज के लिए नहीं कर सकते, ठीक है, further investment in capital market उसके लिए नहीं कर सकते, इक्विटी इन्वेस्टमेंट के लिए ECB का इस्तेमाल नहीं कर सकते। ये नहीं है कि बाहर से आप सामान लेकर आए, आपने रियल एस्टेट में पैसा लगा दिया, ये नहीं है बाहर से आपने पैसा उठाया आपने यहाँ पर कैपिटल मार्केट में इन्वेस्टमेंट कर दी, ये नहीं बाहर से पैसा उठाकर आपने इक्विटी इन्वेस्टमेंट कर दी। सो ये यहाँ पर अलाउड नहीं है। That is regarding the exchange rate. Change of currency of foreign currency ECB into INR ECB can be at the exchange rate prevailing on the date of the agreement. यानी कि जिस डेट पर आपका अग्रीमेंट हुआ है उस डेट के हिसाब से यहाँ पर एक्सचेंज रेट लागू होगा। अगर आप ECB FCY को यहाँ पर कन्वर्ट करना चाहते हैं INR ECB में, ठीक है। And for conversion of rupee the exchange rate shall be the rate prevailing on the date of settlement, ठीक है। यानी कि अगर आप कन्वर्जन करते हैं रूपी में, यानी कि कोई भी फॉरेन करेंसी में आपके पास ECB आया लेकिन आपने यहाँ पर इंडियन रूपी डिनोमिनेटेड करेंसी में अगर लोन लेना है तो उसके केस में बेसिकली क्या होगा, जो एक्सचेंज रेट होगा ना, जिस दिन सेटलमेंट हुई है उस दिन का रेट जो होगा that would be applicable. Okay, then next it is regarding the, तो पहले क्या रहता था, पहले ना स्पेसिफिक आपको सेक्टर वाइज यहाँ पर गाइडलाइंस दी जाती थी, सेक्टर वाइज गाइडलाइन दी जाती थी रिगार्डिंग द ECB, ठीक है। तो डिफरेंट डिफरेंट सेक्टर बनाए गए थे, लेकिन रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ने उसे खत्म कर दिया। रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ने सिंपल सीधी सादी एक गाइडलाइन बना दी कि जो भी यहाँ पर एलिजिबल बोरोअर बनते हैं ECB फ्रेमवर्क के तहत, वो यहाँ पर 750 मिलियन यूएसडी या फिर इसके इक्विवेलेंट तक का जो अमाउंट है हर फाइनेंशियल ईयर में ले सकते हैं through the under the automatic route. Under the automatic route वो 750 यूएसडी मिलियन मिलियन यूएसडी या फिर इसके इक्विवेलेंट जो भी यहाँ पर करेंसी बनती होगी एक फाइनेंशियल ईयर में इतना ECB जो है वो यहाँ पर ले सकते हैं। Then it is regarding the issuance of guarantee etcetera by the Indian banks and financial institution. तो यहाँ पर ECB के लिए, ECB के लिए क्या चीज कही गई है, issuance of any type of guarantee by the Indian banks, all India financial institutions, NBFCs related to ECB is not permitted. Guarantee नहीं दी जाएगी, कोई भी गारंटी नहीं दी जाएगी रिगार्डिंग द ECB। यानी कि अगर ECB जारी करनी है तो उसके लिए कोई भी बैंक जो है अपनी यहाँ पर गारंटी जो है वो नहीं देगा, चाहे NBFC हो चाहे ऑल इंडिया फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस हो, वो कोई भी यहाँ पर अपनी गारंटी नहीं देंगे ECB के पर्पज के लिए, ठीक है। Then it is said financial intermediaries with Indian banks, all India financial institutions, NBFCs shall not invest in FCCBs, FCEBs in any manner. इसके अलावा जो फाइनेंशियल इंटरमीडियरीज हैं वो किसी भी तरीके से FCCBs में या फिर FCEBs में यहाँ पर इन्वेस्टमेंट नहीं करेंगे, यानी कि फॉरेन करेंसी कन्वर्टेबल बॉन्ड्स में या फिर जो आपके फॉरेन करेंसी के एक्सचेंजेबल बॉन्ड्स हैं इनमें यहाँ पर इन्वेस्टमेंट किसी भी तरीके से नहीं करेंगे।
Next point it is regarding the parking of ECB proceeds. ECB proceeds मतलब आपका ईसीबी जो था बाहर के बैंक ने यहाँ पर सैंक्शन कर दिया है, अब आपको डिसबर्समेंट भी की जानी है, तो अब ईसीबी के पैसे को कहाँ पर रख सकते हैं? अगर तो आपका जो ईसीबी प्रोसीड है वो सिर्फ और सिर्फ आपने जो एक्सपेंडिचर करना है वो फॉरेन करेंसी एक्सपेंडिचर है, वो सिर्फ और सिर्फ क्या है, फॉरेन करेंसी एक्सपेंडिचर है, तो उसके केस में आप उसे अब्रॉड रख सकते हैं जब तक आपकी यूटिलाइजेशन नहीं होती, यानी कि जब तक आपकी यूटिलाइजेशन नहीं होती आप उसे बाहर भी रख सकते हैं, आपको, आपके लिए कोई भी दिक्कत वाली बात यहाँ पर नहीं है, ठीक है। लेकिन अगर आपके ईसीबी प्रोसीड जो हैं आपने उनसे रुपी एक्सपेंडिचर करना है तो उसके केस में उनको साथ के साथ यहाँ पर लेकर आना होगा, यानी कि अगर आपको ईसीबी सैंक्शन होगी यहाँ पर एंड आपके जो खर्चे होने हैं वो रूपी एक्सपेंडिचर है, तो साथ के साथ आपको क्या करना है, इस ईसीबी को रिपेट्रिएट करना होगा यहाँ पर इंडिया में एंड फर्दर इसे इमीडिएटली क्या करना होगा, क्रेडिट करना होगा रूपी अकाउंट में। जो भी आपका रूपी अकाउंट चल रहा है ऑथराइज डीलर के पास, बैंक के पास, वहां पर इस अमाउंट को साथ के साथ क्या करना होगा, क्रेडिट करना होगा, ठीक है। यानी कि अगर तो फॉरेन करेंसी में है तो आप बाहर भी रख सकते हैं, लेकिन अगर आपके पास इंडिया में एक्सपेंडिचर, आप अगर आपने इंडियन रुपी में एक्सपेंडिचर करना है उस, उस, तो उसके केस में आपको ईसीबी को बाहर से रिपेट्रिएट करना होगा इंडिया में। Okay, then it is regarding the reporting requirement. Reporting requirement, any drawdown in respect of an ECB should happen only after obtaining the LRN number. तो अगर कोई भी ड्रॉ डाउन करते हैं, यानी कि किसी भी तरह के ईसीबी अगर आप लेते हैं तो उसके केस में आपको क्या करना पड़ेगा, सबसे पहले एलआरएन नंबर यानी कि लोन रजिस्ट्रेशन नंबर जो है आपका वो आपको ऑब्टेन करना होगा रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया से, ठीक है। सेकंड इट इज रिगार्डिंग कि अगर आपके ईसीबी के पैरामीटर्स में आप कोई भी चेंजेस करना चाहते हैं, यानी कि ईसीबी के EXTERNAL COMMERCIAL BORROWING के जो भी नॉर्म्स यहाँ पर रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया के द्वारा सेटअप किए गए हैं, लाइक वाइज एमएएमपी है या फिर और चीजें हैं, ठीक है, तो उसके केस में आपको क्या करना पड़ेगा कि जो भी आपके नॉर्म्स हैं, जैसे मान लीजिए पर्सन ए है यहाँ पर, ये फॉरेन आपका बैंक है यहाँ पर, तो इसके जो भी थे यहाँ पर आपस में एग्रीमेंट हो गया, लेकिन अब अगर यहाँ पर कुछ एक चीजें जो हैं वो चेंज की गई हैं, एग्रीमेंट में कुछ एक चीजें जो हैं चेंज की गई हैं ऑन द जो यहाँ पर मेल खाती हैं किससे, ईसीबी नॉर्म से भी मेल खाती हैं, फिर भी चेंजेस तो चेंजेस ही है ना, तो उन चेंजेस को भी रिपोर्ट करना होगा। Then the borrowers are required to report actual ECB transaction, जो भी एक्चुअल ईसीबी ट्रांजैक्शन हुई है उन सभी ट्रांजैक्शंस को ईसीबी टू रिटर्न होती है, तो उसे अपने ऑथराइज्ड डीलर के थ्रू यहाँ पर रिपोर्ट करना होगा। एंड ऐसी जो रिपोर्टिंग होगी ईसीबी के ऊपर वो मंथली बेसिस पर होगी एंड सात दिन के अंदर अंदर ऐसी रिपोर्टिंग जो है वो करनी होगी। ओके, तो ये हमारा पार्ट कवर हो गया रिपोर्टिंग रिक्वायरमेंट्स के रिगार्डिंग। तो that was regarding the ECB itself, ठीक है। तो EXTERNAL COMMERCIAL BORROWING के बारे में आपको एक फुल फ्लेज आइडिया मिल गया है। तो मैक्सिमम अमाउंट जो यहाँ पर ऑटोमेटिक रूट के थ्रू आ सकता है वो कितना आ सकता है, जल्दी से बता दीजिए। ऑटोमेटिक, ऑटोमेटिक जो अप्रूवल है, ऑटोमेटिक रूट है जो, उसके थ्रू मैक्सिमम ईसीबी कितना आ सकता है बाहर से, जल्दी से बता दीजिए।
मैक्सिमम ईसीबी बाहर से कितना आ सकता है, जल्दी से बता दीजिए। बिल्कुल सही है, 750 मिलियन, 750 मिलियन जो है ये बाहर से अमाउंट ऑटोमेटिक रूट के थ्रू आ सकता है। ओके, पहले इसकी कैटेगरी होती थी, लेकिन अब ये कैटेगरी जो है वो अबॉलिश कर दी गई है एंड एक सिंपल एक लिमिट बना दी गई है सभी सेक्टर्स के लिए। Then it is regarding the DR, that is depository receipt. तो डिपॉजिटरी रिसिप्ट का सबसे पहले मैं आपको मैकेनिज्म बता देता हूं तो आप आसानी से इसको समझ पाएंगे। तो होता क्या है, अब सबसे बड़ी दिक्कत क्या रहती है कि जो इंडियन कंपनी है जो यहां पर एक्सपेंड करना चाहती है, किसी भी कंपनी को एक्सपेंशन के लिए क्या चाहिए, फंड्स चाहिए। क्या चाहिए? फंड्स चाहिए। अब ये फंड्स कहां से आएंगे? फंड्स आ सकते हैं यहां पर, मे बी हो सकता है कि बैंक लोन ले ले, यानी कि लोकल डोमेस्टिक लोन ले ले, या फिर हो सकता है कि यहां पर इंडिया में ही ये इक्विटी इशू कर दे, या फिर जो दूसरे डेप्ट इंस्ट्रूमेंट है लाइकवाइज बॉन्ड्स हो गए, डिबेंचर्स हो गए, इनको इशू कर दे। ठीक है, तो इनके थ्रू यहाँ पर फंडिंग जो है वो की जा सकती है। तो यहाँ फिर हमने बाहर से पढ़ा कि बाहर से क्या कर सकते हैं, ये ईसीबी कर सकते हैं, यानी कि External Commercial Borrowing के थ्रू क्या कर सकते हैं, लोन ले सकते हैं। लेकिन देखिए यहां पर क्या है कि लोन अगर लेते हैं तो यहां पर आरओआई क्या है, ज्यादा है। बॉन्ड एंड डिबेंचर्स के थ्रू करते हैं तो वहां पर भी आरओआई ज्यादा है। एंड मोर ओवर आपकी जो पार्टिसिपेशन है वो साथ साथ में इंक्रीज नहीं होती है। पार्टिसिपेशन का मतलब है जैसे इक्विटी में आपके साथ क्या होता है कि शेयर होल्डर्स ने आपकी कंपनी में पैसा लगा दिया, तो क्या आपको वो शॉर्ट टर्म में वापस करना पड़ता है पैसा? नहीं वापस करना पड़ता। आप उसे इस्तेमाल करते हैं, उसे ग्रोथ करते हैं, एंड ग्रोथ करने के साथ साथ क्या होता है, ग्रोथ करने के साथ साथ जो शेयर होल्डर्स हैं उनका पैसा भी यहां पर इंक्रीज होता है एंड अल्टीमेटली दोनों की ग्रोथ जो है वो होती रहती है। तो कंपनीज के लिए ये जो मेथड है वो ज्यादा मैटर करता है। एंड साथ ही साथ अब ये चाहते हैं कि इनके पास बल्क में अगर पैसा आए, ठीक है, तो वो कहां से आ सकता है? That could be through the foreign market, यानी कि फॉरेन मार्केट का जो इन्वेस्टर अगर उससे पैसा आ जाए तो उससे बढ़िया बात ही क्या है, ठीक है। तो अब यहां पर इस चीज के लिए कि जो इंडियन कंपनी है वो बाहर के इन्वेस्टर्स का पैसा किस तरह से इन्वेस्ट करे, उसके रिगार्डिंग ये स्कीम है ये डिपॉजिटरी रिसिप्ट की, जो काफी ज्यादा क्या है, फेमस भी है इस समय पर, जो इस समय पर काफी ज्यादा चल भी रही है, ठीक है। तो इसमें बेसिकली होता क्या है कि या तो यहां पर जो फॉरेन इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टर्स हैं, जो फॉरेन इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टर्स हैं वो इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं डायरेक्टली यहां पर इंडियन कंपनीज में। लेकिन यहां पर इनको करना क्या पड़ता है, पहले ये Securities and Exchange Board of India के साथ अपने आप को रजिस्टर करते हैं, बहुत सारी ढेर सारी डॉक्यूमेंटेशन होती है, फिर यहां पर कैपिंग भी होती है, अम्ब्रेला भी है यहां पर, ठीक है, जिसके अंदर ये कामकाज कर सकते हैं, यानी कि लिमिटेशंस है, यानी कि क्या है, लिमिटेशंस है। एंड फर्दर जो इन्वेस्टर्स है वो इतनी ज्यादा ना खज्जल खराबी में पड़ना नहीं चाहते, ठीक है। जो छोटे इन्वेस्टर्स हैं वो इतनी ज्यादा चीजों में पड़ना नहीं चाहते। लाइकवाइज मान लीजिए मैंने अगर 300-400 शेयर किसी कंपनी का परचेज करना है तो मैं इतनी ज्यादा चीजें तो ना करूंगा कि पहले वहां पर जो कंट्री है उसके डोमेस्टिक जो रेगुलेटर है उसके साथ रजिस्टर करूंगा या और चीजें करूंगा, तो वो चीज तो पॉसिबल नहीं है ना।
तो यहाँ पर उसका उसका प्रोसेस, उसका सोल्यूशन क्या है? उसका सोल्यूशन है डिपॉजिटरी रिसिप्ट। तो डिपॉजिटरी रिसिप्ट के केस में इंडियन कंपनी जो है वो क्या करती है, अपने शेयर्स का होल्ड दे देती है किसी डिपॉजिटरी के पास। डिपॉजिटरी मतलब डोमेस्टिक जो कस्टोडियन है उसके पास यहाँ पर होल्ड दे दिया, जो ज्यादातर बेसिकली क्या रहता है, यहाँ पर एक बैंक रहता है। मान लीजिए ये बैंक है, यहाँ पर इसके एक डिपॉजिटरी है, बैंक है या फिर कोई डिपॉजिटरी है जिसको इसने कस्टोडियन बना दिया। अब कस्टोडियन का बेसिकली यहाँ पर मेन काम क्या है कि इसने शेयर्स को सिंपली क्या करना है, होल्ड करना है। अब ये बेसिकली ये इसकी होल्डिंग इसके पास है, तो इसके बेस पर एक रिसिप्ट जो है यहाँ पर इंफॉर्मेशन रिसिप्ट जो है वो यहाँ पर प्रोवाइड कर दी जाती है, इस ये अपने काउंटर पार्ट को यहाँ पर प्रोवाइड कर देता है। या फिर मान लीजिए ओवरसीज जो आपकी डोमेस्टिक आपकी डिपॉजिटरी बैंक है उसको ये इंफॉर्मेशन प्रोवाइड कर देगी कि मेरे पास इस कंपनी के शेयर होल्डिंग है। मान लीजिए एक लाख शेयर जो थे, एक लाख शेयर जो थे एक्सवाईजी कंपनी के, वो यहाँ पर डिपॉजिटरी ने होल्ड कर लिए, यानी कि इंडियन कंपनी ने यहाँ पर अपने एक लाख शेयर्स यहाँ पर होल्ड कर दिए, किसके पास, डोमेस्टिक कस्टोडियन के पास होल्ड कर दिए। इस डोमेस्टिक कस्टोडियन ने यहाँ पर क्या किया, इस डोमेस्टिक कस्टोडियन ने ये जो शेयर्स थे इनका होल्ड दे दिया, इसके बारे में रिसिप्ट बता दिया कि मेरे पास इसकी रिसिप्ट आ गई, तो वो यहाँ पर इन्फॉर्म कर दिया ओवरसीज डिपॉजिटरी बैंक को। ये चीज क्लियर समझ में आ गई। अब ओवरसीज डिपॉजिटरी बैंक क्या करेगा, ओवरसीज डिपॉजिटरी बैंक जो है इन इस रिसिप्ट के बेस पर इसको डिफरेंट डिपॉजिटरी रिसिप्ट में कन्वर्ट कर लेगा, यानी कि ये रिसिप्ट के बेस पर ये क्या करेगा, इनका ना बंडल्स बना देगा, इनके बंडल्स बना देगा। मान लीजिए इसका यहां पर एक शेयर था, तो यहां पर जब भी बंडलिंग की जाती है तो लॉट में, लॉट में शेयर बिकते हैं, लॉट में शेयर बिकते हैं। लाइकवाइज मान लीजिए इन्होंने क्या किया, ट्वेंटी शेयर्स का एक लॉट बना दिया, ट्वेंटी शेयर्स का एक लॉट बना दिया, यानी कि अगर फॉरेन इन्वेस्टर ने पैसा इन्वेस्ट करना ना तो उसको कम से कम अगर एक लॉट खरीदेगा तो एक लॉट में उसको कितने शेयर मिलेंगे, बीस शेयर इसको मिलेंगे। जस्ट एन एजम्पशन यहां पर ले रहा हूं, ऐसा नहीं कोई फिक्स क्वांटिटी है, वो डिपेंड करती है कि कंपनी ने कितना रेट निकालना है या क्या चीजें, सो चीजें मैटर करती हैं। तो यहां पर सिर्फ एक एजम्पशन ले रहे हैं कि इसने क्या किया, इसका जो लॉट का साइज है वो ट्वेंटी शेयर्स का लॉट का साइज है। अब इसकी जो रिसिप्ट होगी वो यहां पर एक्नॉलेज की जाती है इन्वेस्टर को, यानी कि इन्वेस्टर यहां पर पैसा इन्वेस्ट करेगा इस डिपॉजिटरी रिसिप्ट में। ये क्या है, डिपॉजिटरी रिसिप्ट है जिसमें इन्वेस्टर पैसा इन्वेस्ट करेगा, इसके पास ये डिपॉजिटरी रिसिप्ट आ जाएगी। एंड ये जो डिपॉजिटरी रिसिप्ट रहती है ना, सबसे बड़ी बात, this is tradable on the stock exchange. ये स्टॉक एक्सचेंज के ऊपर क्या है, ट्रेडेबल है, यानी कि इसकी सेकेंडरी मार्केट चलती है। जैसे शेयर्स के प्राइसेस चलते हैं उसी तरह से इनके प्राइसेस भी चलते हैं। तो इन्वेस्टर के लिए बहुत ज्यादा आसान है, ये कभी भी शेयर्स को परचेज कर सकता है, बेच कर सकता है, बेच सकता है, यानी कि ट्रेडिंग भी कर सकता है। अब उससे बेसिकली होगा क्या, इन्वेस्टर्स के थ्रू पैसा जो है इनडायरेक्टली किसके पास चला गया, यहां पर इंडियन कंपनी के पास आ गया, इंडियन कंपनी से के पास आ गया। That is what, that is a depository receipt. यही डिपॉजिटरी रिसिप्ट का जो है प्रोसेस रहता है। Is it clear?
तो यहाँ पर थ्योरी पार्ट पढ़ लेते हैं जल्दी से। Depository receipt is a mechanism through which a domestic company can raise finance from international equity market. तो आप इंटरनेशनल इक्विटी मार्केट से पैसा उठा सकते हैं। लोकल कंपनी का शेयर, डोमेस्टिक कंपनी का शेयर यहाँ पर इंटरनेशनल मार्केट में स्टॉक एक्सचेंज में लिस्टेड हो गया, स्टॉक एक्सचेंज में लिस्टेड हो गया थ्रू द रिसिप्ट। तो इसके थ्रू यहाँ पर इसकी ट्रेडिंग हो रही है, इसका जो इन्वेस्टर्स हैं, फॉरेन इन्वेस्टर्स हैं, अपना पैसा यहाँ पर इन्वेस्ट कर पा रहे हैं इसमें, ठीक है। अल्टीमेटली इसके पास बाहर से पैसा आना शुरू हो गया, इसका जो इक्विटी थी वो यहाँ पर इंक्रीज होगी, शेयर होल्डर बेस बढ़ गया, इसके बाद पैसा आया तो ये एक्सपेंड कर सकती है, ठीक है। In this system the shares of the company domiciled in one country are held by the depository. तो डिपॉजिटरी के द्वारा ये शेयर्स जो है वो होल्ड किए जाते हैं, that is overseas depository bank. तो ओवरसीज डिपॉजिटरी बैंक जो है वो यहाँ पर क्या करता है, शेयर्स की रिसिप्ट की होल्डिंग करता है, जिसके बेसिस पर वो क्या करता है, वो क्लेम देता है अगेंस्ट these shares. In shares के बेस पर वो फर्दर आगे रिसिप्ट्स इशू करता है एंड अल्टीमेटली जो इन्वेस्टर है वो पैसा अपना इन्वेस्ट कर पाता है। Such claims are known as depository receipt that are denominated in the convertible currency, जो ज्यादातर क्या रहती है, यूएसडी रहती है, but these can also be denominated in euros. तो ये बिल्कुल डिफरेंट डिफरेंट टाइप के क्या है, डिपॉजिटरी रिसिप्ट है। लाइकवाइज एक डिपॉजिटरी रिसिप्ट है आपके पास ADR, that is American depository receipt, जो दूसरी आपके पास वो है जीडीआर जो है ग्लोबल डिपॉजिटरी रिसिप्ट, ठीक है। तो अमेरिकन डिपॉजिटरी रिसिप्ट का मतलब क्या है कि अमेरिका में अगर आपने, अमेरिका में अगर किसी नॉन यूएस कंपनी में, ठीक है, तो यहां पर मान लीजिए अमेरिका की स्टॉक एक्सचेंज है, अगर अमेरिका की स्टॉक एक्सचेंज में किसी नॉन यूएस कंपनी ने यहां पर अपनी लिस्टिंग करनी है तो वो किसके थ्रू करेगी, वो एडीआर के थ्रू करेगी, यानी कि इस कंपनी के एडीआर इशू किए जाएंगे वहां पर, ठीक है, उसके थ्रू जो इन्वेस्टर्स हैं वो इस एडीआर में पैसा इन्वेस्ट करेंगे, ठीक है। इसी तरह से ग्लोबल लेवल पर अगर किसी कंपनी ने इन्वेस्टमेंट करनी है तो उसके बेस में क्या होगा, जीडीआर इशू होगा। तो अमेरिका में एडीआर होगा, अदरवाइज ग्लोबल लेवल पर करना तो जीडीआर होगा। इसी तरह से इंडिया का भी है, that is Indian depository receipt, यानी कि किसी नॉन इंडियन कंपनी ने अगर यहां पर स्टॉक एक्सचेंज में अपनी लिस्टिंग करनी है तो उसके केस में किसके थ्रू करेगी, आईडीआर के थ्रू करेगी, ठीक है। Is it, is this concept clear? ठीक है, तो जल्दी से बता दीजिए ये कंसेप्ट क्लियर हो गया आपको। तो ये कंसेप्ट रहता है आपका एडीआर का, जीडीआर का, आईडीआर का, ठीक है। अब मैं आपको एग्जांपल बताता हूं। लाइकवाइज एचडीएफसी कंपनी, एचडीएफसी सॉरी कंपनी नहीं, एचडीएफसी बैंक हो गया, टीसीएस होगी, टीसीएस होगी एंड वीडियोकॉन होगी, एंड वीडियोकॉन होगी। इन्होंने क्या किया, इन्होंने भी यहां पर जीडीआर के थ्रू पैसा उठाया हुआ है, इन्होंने भी जीडीआर के थ्रू पैसा उठाया हुआ है, ठीक है। तो डिपॉजिट रिसिप्ट एक कह लीजिए चलन में चीज चलती है ना जैसे, वैसे ही है, ठीक है। तो इसका कंसेप्ट क्लियर होना जरूरी है। तो इसके बीच में जल्दी से डिफरेंसेस पढ़ लेते हैं एडीआर जीडीआर के बीच में। सो एडीआर के केस में फुल फॉर्म क्या है इसकी, American depository receipt, and GDR की फुल फॉर्म है हमारे पास ग्लोबल डिपॉजिटरी रिसिप्ट। मीनिंग क्या रहता है, ADR is a negotiable instrument जो कि यूएस बैंक के द्वारा इशू किया जाता है। तो ये क्या है, एक नेगोशिएबल इंस्ट्रूमेंट है जो वहां के लोकल डिपॉजिटरी जो है, यानी कि वहां का जो बैंक है उसके द्वारा इशू किया जा रहा है, उसके द्वारा क्या है, इशू किया जा रहा है।
ओके, देन जीडीआर क्या है? GDR is negotiable instrument issued by the international depository receipt, यानी कि ग्लोबल लेवल पर जो एक बैंक है वो यहाँ पर डील कर रहा है, वो यहाँ पर जीडीआर को इशू करता है representing the foreign companies stock trading globally, यानी कि फॉरेन करेंसी के स्टॉक को शो किया जाता है which is traded globally. Relevance के हिसाब से देखें तो फॉरेन कंपनी जो है, जो नॉन यूएस कंपनीज हैं वो यूएस में क्या कर सकती हैं, ट्रेड कर सकती हैं। फॉरेन कंपनी जो है वो किसी भी कंट्री की स्टॉक मार्केट में ट्रेड कर सकती हैं other than the US stock market using the GDR. जो एडीआर है that is issued in United State domestic capital market, जो जीडीआर है that is European capital market में वो इशू किया जाता है। लिस्टिंग की बात करें तो ये अमेरिकन स्टॉक एक्सचेंज के ऊपर, जैसे कि न्यूयॉर्क स्टॉक एक्सचेंज है या फिर नेस्डैक है, इनके ऊपर इशू किया जाता है। जबकि जो जीडीआर है आपके पास नॉन यूएस स्टॉक एक्सचेंज, जैसे कि मान लीजिए लंदन स्टॉक एक्सचेंज है या फिर लग्जमबर्ग स्टॉक एक्सचेंज है, वहां पर ये लिस्ट किए जाते हैं। जीडीआर जो है यहाँ पर लिस्ट किए जाते हैं, जबकि जो एडीआर हैं those are listed in American stock exchange such as NYSE और नेस्डैक। नेगोशिएशन की बात करें तो लिस्टिंग जो है यहाँ पर वो अमेरिका में ही हो रही है, तो नेगोशिएशन भी सिर्फ और सिर्फ अमेरिका में होगी। एंड क्योंकि ये जो है ग्लोबली लिस्टेड है तो इनकी negotiation all over the world हो सकती है। सो आईडीआर क्या है? IDR is companies incorporated outside the country raise resources from the Indian capital market with issue of the IDR. IDR means any instrument in the form of depository receipt created by the domestic depository in India. यानी कि बाहर की कंट्री के कोई यहाँ पर कंपनी है, फॉरेन कंपनी है, फॉरेन कंपनी ने यहाँ पर शेयर्स अपने होल्ड करवाए, उसके जो डिपॉजिटरी था बैंक वहां पर, एंड उसने एक यहाँ पर एक इंफॉर्मेशन भेज दी इंडियन डिपॉजिटरी को। इंडियन डिपॉजिटरी ने यहाँ पर उन शेयर्स के बेस पर क्या कर दिया, जो रिसिप्ट थी उन्हें इशू करी। जो रिसिप्ट यहाँ पर इशू की जाएंगी इंडियन डिपॉजिटरी के द्वारा, those will be said to be IDR. उन्हें हम क्या कहेंगे, आईडीआर कहेंगे। तो यहाँ पर आईडीआर को स्टॉक एक्सचेंज के ऊपर लिस्ट किया जाएगा एंड यहाँ पर जो इन्वेस्टर्स है अपना पैसा जो है यहाँ पर इन्वेस्ट कर पाएंगे। उसके बाद बात आती है regarding the FCCBs, foreign currency convertible bonds क्या है। It is an instrument for raising foreign currency funds by companies. अगर फॉरेन अपने करेंसी में अपने फंड्स को रेज करना है तो आप क्या करते हैं, एफसीसीबीज को इशू करते हैं। आप क्या करते हैं, एफसीसीबीज को इशू करते हैं। These are fully और partly convertible bonds which give the right to the holder to convert the amount into equity shares. यानी कि ये क्या है, कन्वर्टिबल बॉन्ड्स हैं। कन्वर्टिबल बॉन्ड्स क्या होते हैं, जहां पर आप क्या कर सकते हैं, बॉन्ड्स को कन्वर्ट कर सकते हैं, किसमें, इक्विटी में कन्वर्ट कर सकते हैं at a pre determined price. At a pre determined price, जो पहले ही प्राइस आपने डिटरमाइन किया हुआ है वहां पर आप कर सकते हैं। सो ये बेसिकली फॉरेन करेंसी में इशू किए जाते हैं, लेकिन है क्या, कन्वर्टिबल बॉन्ड्स ही हैं, यानी कि इन बॉन्ड्स को आप पार्शियली या फिर फुली इक्विटी में कन्वर्ट कर सकते हैं। अगर इक्विटी में कन्वर्ट कर लेंगे तो इक्विटी के जो राइट है वो आपको मिल जाएंगे, ठीक है।
So these are fully or partly convertible bonds which gave the right to the holder to convert the amount into equity shares at a pre-agreed price. Indian companies को ये परमिट किया गया है रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया के गाइडलाइंस के अंडर कि वो एफसीसीबीज को इश्यू कर सकती हैं बाहर। Okay, so that would be regarding the theory part. तो इसके साथ ही हमारा जो Module A है वो यहाँ पर खत्म होता है। तो जल्दी से यहाँ पर कुछ एक क्वेश्चंस को कवर कर लेते हैं। So the dollar denominated receipt tradable on a stock exchange in Europe or private placement in US representing one or more shares of issuing company is called. Representing, यहाँ पर representing आएगा, not resenting. Representing one or more shares of issuing company is called Indian depository receipt, global depository receipt, American depository receipt या फिर foreign currency convertible bond. Dollar denominated receipt की बात कर रहे हैं हम, तो डॉलर डिनोमिनेटेड रिसिप्ट में क्या चीज रहती है and further tradable on a stock exchange in Europe और private placement in US representing one or more shares of issuing company, तो उसे हम क्या कहेंगे, that would be called as global depository receipt, GDR कहेंगे उसे। So option B will be the right answer over here. Next it says the currency, the equity related foreign currency bonds that the convertible in part or in full into equity of the issuing company at a later date are called Indian depository receipt, global depository receipt, American depository receipt या फिर FCCBs, that is foreign currency convertible bonds. So equity जो कि रिलेट करती है किसके साथ, फॉरेन करेंसी बॉन्ड्स के साथ रिलेट करती है, जिसको हम पार्टली या फिर फुली कन्वर्ट कर सकते हैं किसमें, पार्टली या फुली कन्वर्ट कर सकते हैं बाद में इक्विटी में at a pre determined price at a later date. Those are called foreign currency convertible bonds, FCCBs कहते हैं उन्हें। तो option D is the right answer, question number 2। Next it says which of the following feature is not correct in connection with American depository receipt. तो अमेरिकन डिपॉजिटरी रिसिप्ट के केस में कौन सी चीज यहां पर सही नहीं है? The US bank is a depository in this case. It is a evidence of ownership of underlying share. These are freely traded in US without actually delivering the delivery of the underlying non-US shares. None of the above. Which one of the following is, which one of the following is not a connection, not a correct connection with ADRs? Question number 3, what would be the right answer? What would be the right answer?
Question number 3, the right answer will be option D over here, क्योंकि ये सभी चीजें क्या हैं, फीचर्स ही हैं, किसके, एडीआर के फीचर्स ही हैं। लाइकवाइज यूएस जो बैंक है वही डिपॉजिटरी होगा वहां पे, क्योंकि ये सिर्फ और सिर्फ एडीआर जो होते हैं ये यहाँ पर इशू ही कहाँ किए जाते हैं, अमेरिकन मार्केट में इशू किए जाते हैं। It is evidence of underlying, यानी कि जो भी अंडरलाइंग शेयर है उसकी ऑनरशिप को रिप्रेजेंट कर रहे हैं, that is evidence of it, बिल्कुल सही है। These are freely traded in US, तो ये यूएस में फ्रीली ट्रेडेड है without actual delivery of underlying non US shares, यानी कि एक्चुअल डिलीवरी तो नहीं हुई ना, रिप्रेजेंटेशन कर रहे हैं एडीआर, लेकिन एक्चुअल डिलीवरी नहीं हुई है, लेकिन फिर भी इसको ट्रेड कर सकते हैं, so that is also true. Next question says description of which of the following returns submitted by banks to RBI does match. तो कौन सी जो स्टेटमेंट के बारे में, रिटर्न के बारे में इंफॉर्मेशन दी गई है वो मैच करती है in case of the following. तो XOS statement, a monthly report of overdue export bills, BEF जो है यहां पर वो किससे रिलेट करती है, यहां पर क्वेश्चन में थोड़ा सा चेंज कर लीजिए, we will write it as does not match, does match नहीं कहेंगे, which of the following does not match कर देते हैं क्वेश्चन को। Question 5081, question number 4 है over here. So XOS statement जो है वो ओवरड्यू एक्सपोर्ट बिल्स के बारे में बताती है, उसके रिगार्डिंग स्टेटमेंट है, बिल्कुल सही है, लेकिन टेनर को देखिए, क्या ये मंथली स्टेटमेंट जाती है? This is not a monthly statement, this is half yearly statement, this is half yearly statement. And further अगर हम बात करते हैं रिगार्डिंग द बीईएफ, तो बीईएफ क्या है, what is BEF? जो बिल ऑफ एंट्री आपकी, यानी कि आपका इंपोर्ट का तो यहां पर हो गया, लेकिन उसका जो प्रूफ है उसके बारे में जो प्रूफ था कोई भी सबमिट नहीं किया गया है, उसके बारे में प्रूफ जो था वो सबमिट नहीं किया गया है, तो वो बिल्कुल सही है। ऑप्शन बी जो है सही है बिल्कुल ही। ऑप्शन सी जो है that is फेमिस, जो फेमिस है that is daily data, not a monthly return. तो option A and C will be the will be wrong over here. तो कौन सी स्टेटमेंट्स मैच नहीं करती हैं? A and C does not match, दोनों ही मैच नहीं कर रही हैं यहाँ पर। There was some confusion regarding the question. So option A and C जो है दोनों ही मैच नहीं कर रही हैं। एक्सओएस स्टेटमेंट जो होती है वो हाफ ईयरली बेसिस पर होती है, जबकि जो फेमिस का डाटा है वो डेली बेसिस पर डाटा दिया जाता है regarding the foreign exchange dealing rooms. So option D will be the right answer over here. A and C दोनों ही मैच नहीं कर रही हैं यहाँ पर। Next it says drawal of foreign exchange is not permitted for which of the following countries. तो कौन सी कंट्रीज के लिए फॉरेन एक्सचेंज अगर आप ड्रॉ करना चाहते हैं तो वो अलाउड नहीं है? Bhutan and Sri Lanka, Sri Lanka and Bangladesh, Nepal and Bhutan, Nepal and Sri Lanka, Nepal and Sri Lanka.
Question number 5, Nepal and Bhutan के लिए यहाँ पर जो ड्रॉल है that is not permitted in foreign exchange. तो फॉरेन एक्सचेंज का ड्रॉल जो है वो यहाँ पर अलाउड नहीं है। Option C is right answer. Next question says under LRS, that is liberalised remittance scheme of Reserve Bank of India, the maximum amount that can be remitted is restricted. Which of the following in this connection is not correct? तो हमने बताना है कौन सी ऑप्शन जो है वो करेक्ट नहीं है। ओवरऑल लिमिट जो है वो 1 लाख यूएसडी की है। Option B says donations can be sent up to 50,000 USD only, gifts can be sent up to 1 lakh USD only. Option D it says all of the above. So question 5087, question number 6 over here, what would be the right answer over here? सभी ही ऑप्शंस यहाँ पर गलत हैं। सो ऑप्शन डी जो है that is a right answer, because हमने यही फाइंड आउट करना था कि कौन से ऑप्शन गलत हैं, तो तीनों ही ऑप्शंस गलत हैं यहाँ पर। Option D is right answer. Next question says what is the maximum amount of ECB external commercial borrowing by a corporate in service industry such as hotel, hospital और सॉफ्टवेयर सेक्टर। तो इनके लिए क्या लिमिट बताई गई है, क्या लिमिट यहाँ पर बताई गई है ईसीबी के रिगार्डिंग, क्या लिमिट है जल्दी से बता दीजिए। Question number 7, USD 1000 million, USD 500 million, USD 200 million, no sector wise limits. What would be the right answer over here? देखिए एज इट इज यहाँ पर सेक्टर वाइज जो लिमिट्स थी उनको रिमूव कर दिया गया है। जो मैक्सिमम अमाउंट है that is basically 750 million, 750 million USD का मैक्सिमम अमाउंट है। पहले 200 मिलियन का था, लेकिन वो गाइडलाइंस अब चेंज हो चुकी हैं। 2019 में जो मास्टर सर्कुलर आया था ईसीबी का, उसमें उन गाइडलाइंस को चेंज कर दिया गया था। तो option D is the right answer over here कि कोई भी सेक्टर वाइज लिमिट नहीं है, लेकिन जो मैक्सिमम अमाउंट है, मैक्सिमम अमाउंट है अप टू 750 मिलियन यूएसडी है। ओके, तो question D is the right answer. Next question says which of the following is a nodal agency for export marketing fund of government of India? जो ईएमएफ है उसके लिए नोडल एजेंसी कौन सी है जिसे गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने बनाया है ईएमएफ को, उसके लिए नोडल एजेंसी कौन सी है? Exim Bank of India, Export Credit and Guarantee Corporation of India, DGFT या फिर Reserve Bank of India. Which one is the right answer over here? Exim Bank जो है that is a nodal agency for EMF. Exim Bank of India जो है that is nodal agency for EMF. So option A is right answer over here. Option A is the right answer over here. ECGC नहीं है, Exim Bank is nodal agency.
Next question it says authorized dealer category 1 can release a foreign exchange for the following purposes. So which one is not correct? We need to tell which one is not correct. Maintenance expenses of a relative abroad two lakh fifty thousand USD per financial year. Employment abroad two lakh fifty thousand. Immigration abroad two lakh fifty thousand. Foreign currency notes for any of the above purposes not exceed 2000 USD. Which one is the right answer over here? Question 5086. जो फॉरेन करेंसी नोट्स की लिमिट है that is not 2000 USD, that is 3000 USD. जो फॉरेन करेंसी नोट्स की, जो करेंसी नोट्स की यहाँ पर लिमिट है, कॉइन्स की लिमिट है, that is 3000 USD not 2000 USD. तो उसके केस में यहाँ पर ऑप्शन डी जो है that is wrong. Over and above जो अमाउंट जाएगा वो ट्रैवलर चेक की फॉर्म में जा सकता है। तो option D is the right answer over here. Next question it says import of foreign exchange is allowed subject to declaration on form CDF. तो करेंसी डिक्लेरेशन फॉर्म की तरह आपको एक डिक्लेरेशन देनी पड़ती है अगर आप बाहर से फॉरेन करेंसी लेकर आते हैं। वेयर द अमाउंट एक्सीड्स, किस केस में आपको ये डिक्लेरेशन देनी पड़ती है? 10,000 USD in case of currency notes, 5,000 USD in case of traveller cheque etcetera, 10,000 in case of currency notes and above 5,000 the total amount, the 5,000 USD in case of currency notes and the total amount above USD 10,000. So यहाँ तो अगर आपके पास जो करेंसी नोट्स हैं, जो आपके पास करेंसी नोट्स हैं दोज एक्सीड 5000 USD, या तो उस केस में, या फिर जो टोटल आपके पास करेंसी है that exceeds 10,000 USD, तो दोनों ही केसेस में आपको CDF देना पड़ता है, करेंसी डिक्लेरेशन फॉर्म आपको देना पड़ता है, डिक्लेयर करना पड़ता है वहां पर, ठीक है। तो option D will be the right answer over here. Option D is the right answer. Next question says what is the minimum average maturity period of ECB up to USD 50 million by manufacturing companies? So minimum average maturity period MAMP क्या है, जिस केस में जो मैन्युफैक्चरिंग कंपनीज हैं उन्होंने 50 USD million जो है उसे यहाँ पर ECB के तौर पर वो लेकर आए हैं। That is 1 year, that is 1 year. जो एवरेज आपका MAMP है, अगर आपको सीधा तौर पर पूछा गया एवरेज MAMP कितना है तो 3 साल का है। अदरवाइज अगर आपको स्पेसिफिकली पूछा गया है यहाँ पर, जैसे इन्होंने कहा कि मैन्युफैक्चरिंग कंपनीज हैं 50 मिलियन यूएसडी से लेकर आए हैं, वो 50 मिलियन यूएसडी तक लेकर आए हैं, तो उसके केस में जो टाइम है that is 1 year. Option A is answer here. Next question it says foreign exchange can be purchased by depositing cash in Indian currency for a limited amount. What is the, what of the following is correct in this connection? तो हमने ये बताना है कि कौन सी चीज करेक्ट है इस कनेक्शन में। Up to rupees 1 lakh in cash, beyond that to the debit of the saving bank account only. Up to rupees 50,000 in cash, beyond that to the debit of the bank account only. Up to rupees 50,000 in cash and above that from the bank account, account payee check or debit card or credit card. Option D it says up to rupees 1 lakh in cash, above that from bank account, account payee check or debit credit card, account payee check or by use of debit or credit card. What would be the right answer over here? What would be the right answer over here? Question number 5083. So option C is the right answer over here कि 50,000 तक अगर आप कैश देते हैं तो आप यहाँ पर करेंसी ले सकते हैं, यहाँ पर फॉरेन करेंसी ले सकते हैं, उसको परचेज कर सकते हैं। अगर उसके ज़्यादा की आपको करेंसी लेनी है तो या तो आप अकाउंट पे चेक का इस्तेमाल करेंगे, बैंक अकाउंट का इस्तेमाल करेंगे, या फिर आप डेबिट क्रेडिट कार्ड का इस्तेमाल कर सकते हैं। Option C is the right answer over here, यानी कि कैश की फॉर्म में 50,000 तक की करेंसी से ही आप यहाँ पर फॉरेन करेंसी परचेज कर सकते हैं। एंड फर्दर इस करेंसी को आपने 180 दिन के अंदर अंदर इस्तेमाल करना होता है, otherwise you have to surrender it. Further it says under suppliers credit scheme the Exim Bank offers. तो सप्लायर्स क्रेडिट स्कीम के अंडर जो एग्जिम बैंक है वो क्या चीज़ ऑफर करता है? Credit to the Indian, credit to Indian for manufacturing, credit to Indian exporters for offering deferred credit to overseas to buyers, credit to overseas importers to import from Indian exporters, credit to Indian importers to import from other countries. Which one would be the right answer over here? Which one would be the right answer over here? Question number 5075. देखिए यहाँ पर एग्जिम बैंक के पॉइंट ऑफ व्यू से पूछा गया है। तो एग्जिम बैंक जो है जब सप्लायर क्रेडिट स्कीम के अंडर जब लेंडिंग करता है ना, एग्जिम बैंक करता है, तो उसका मेन पर्पस क्या है? एक्सपोर्टर को लेंडिंग की एग्जिम बैंक ने, एंड एक्सपोर्टर जो है फर्दर यहाँ पर सप्लायर को अपने, यानी कि जो सप्लायर नहीं बायर को यहाँ पर डेफर्ड वे में यहाँ पर डेफर्ड क्रेडिट प्रोवाइड करवा पाए, डेफर्ड क्रेडिट प्रोवाइड करवा पाए, ठीक है। So option B is the right answer over here. So यहाँ पर एग्जिम बैंक है, एग्जिम बैंक यहाँ पर सप्लायर क्रेडिट प्रोवाइड करता है, तो इस स्कीम के अंडर यहाँ पर सप्लायर को क्रेडिट प्रोवाइड किया जा रहा है ताकि वो डेफर्ड क्रेडिट प्रोवाइड करवा पाए बायर को। Okay, so option B is the right answer over here. So friends, that would be regarding today video.